हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Uttarakhand G K very easy tricks में। तो दोस्तों Ukpsc और Uksssc दोनों के ही एक एक लेटेस्ट नोटिफिकेशन आए हुए हैं दोस्तों। Ukpsc का जो लेटेस्ट नोटिफिकेशन आया है दोस्तों, उसके तहत Ukpsc के द्वारा प्रधानाचार्य या प्रधानाचार्य राजकीय इंटर कॉलेज और राजकीय बालिका इंटर कॉलेज के तहत दोस्तों छः सौ बयानवे रिक्त पदों पर भर्ती का विज्ञापन जारी कर दिया है, जो कि दोस्तों आपकी एक विभागीय परीक्षा होने वाली है। इसमें जो भी शिक्षक दोस्तों पहले से शिक्षक रहे हैं या जिनका जो क्वालिफिकेशन रही है, वही जो शिक्षक है इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। तो ऑनलाइन रूप से आप आवेदन कर सकते हैं। 11 मार्च 2024 से लेकर के 14 मार्च से आपके ऑनलाइन आवेदन दोस्तों शुरू हो जाएंगे। 11 मार्च को इसका नोटिफिकेशन जारी किया गया है और 14 मार्च से 3 अप्रैल तक दोस्तों आप इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। और इसके बाद में दोस्तों आपका एग्जामिनेशन भी होगा। एग्जामिनेशन का सिलेबस क्या है, जो भी चीज़ें हैं, सभी चीज़ें इस नोटिफिकेशन में दोस्तों आयोग के द्वारा बताई जा चुकी हैं। तो प्रधानाचार्य और प्रधानाचार्य की ये पोस्टें दोस्तों निकाली गई हैं Ukpsc के द्वारा, जो कि आपकी दोस्तों एक विभागीय परीक्षा रहने वाली है। यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ कि कुल छः सौ बयानवे रिक्त पदों पर दोस्तों भर्ती का विज्ञापन जारी किया गया, जिसका क्वालिफिकेशन दोस्तों ये है। सबसे पहले राजकीय इंटर कॉलेज सामान्य शाखा में प्रधानाचार्य की और फिर महिला शाखा में दोस्तों महिला प्रधानाचार्य की, ठीक है। तो 600 जो पोस्टें हैं वो प्रधानाचार्य के लिए हैं और छियासठ जो हैं वह प्रधानाचार्य के लिए हैं, ठीक है। इसी के साथ साथ दोस्तों यहाँ पे अनिवार्य शैक्षिक अर्हता क्या है आपके लिए, आपके पास में दोस्तों ग्रेजुएशन होना चाहिए, सॉरी पोस्ट ग्रेजुएशन होना चाहिए फिफ्टी परसेंट के साथ में, तथा बीएड होना चाहिए या इसके समकक्ष उपाधि होनी चाहिए। अब आपके लिए इसमें दोस्तों आपकी अर्हमानी अर्हता क्या है, ठीक है। देखिए ये तो आपकी बेसिक क्वालिफिकेशन होगी। इसके अलावा दोस्तों आपने मौलिक रूप से उत्तराखंड सरकार के अधीन मौलिक रूप से नियुक्त ऐसे प्रधानाचार्य राजकीय उच्चतर माध्यमिक विद्यालय जिन्होंने भर्ती के वर्ष के प्रथम दिवस को इस रूप में कम से कम दो वर्ष की सेवा, यानी कि जिन्होंने दो वर्ष तक दोस्तों राजकीय उच्चतर माध्यमिक विद्यालय में प्रधानाध्यापक का काम कर लिया हो, या फिर ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने उत्तराखंड सरकार के अधीन कार्यरत मौलिक रूप से नियुक्त ऐसे प्रवक्ता या राजकीय इंटर कॉलेज जिन्होंने भर्ती के वर्ष के प्रथम दिन दिवस को इस रूप में कम से कम दस वर्ष तक दोस्तों निरंतर अपनी सेवा पूरी कर ली हो, जो प्रवक्ता हैं, ठीक है, उन्होंने दस वर्ष की सेवा पूरी कर ली, वो भी आवेदन कर सकते हैं। या फिर दोस्तों ऐसे अध्यापक या सहायक अध्यापक एलटी प्रवक्ता के पद पर पदोन्नत हुए हों, परंतु प्रवक्ता राजकीय इंटर कॉलेज सामान्य शाखा के रूप में न्यूनतम दस वर्ष की सेवा, यानी कि प्र, आपके प्रमोशन के बाद में भी आपने दस वर्ष की सेवा पूरी कर ली हो तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। तो ये बेसिक क्वालिफिकेशन और ये अर्हमानी अर्हता है, आप ये देख सकते हैं, ठीक है। ऐसे ही महिलाओं के लिए भी है, जो महिला प्रधानाध्यापिका है इनके लिए भी क्वालिफिकेशन है। बाकी आयु सीमा देखिए दोस्तों, इसमें आपकी पचास वर्ष तक निर्धारित है। एक जुलाई दो हज़ार चौबीस को जिन भी अभ्यर्थियों के पचास वर्ष से कम आयु है और ये क्वालिफिकेशन फुलफिल कर रहे हैं, वो इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। इसी के साथ में दोस्तों कैसे कैसे अप्लाई करना है सभी चीज़ें यहाँ पे दी गई हैं। बाकी आपका जो फीस है दोस्तों वो जनरल कैटेगरी के लिए है एक सौ बहत्तर रुपये, ठीक है। और इसके लिए दोस्तों आपका जो एग्जाम का सिलेबस है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ।
तो एग्जाम का सिलेबस दोस्तों यह है, कुल आपका 480 नंबर की लिखित परीक्षा होगी, 60 नंबर का साक्षात्कार होगा, 540 नंबर का आपका टोटल एग्जाम पेपर होने वाले हैं, ठीक है। प्रश्न पत्र वन जो रहेगा सामान्य अध्ययन तथा भाषा कुशलता का रहेगा, 120 नंबर का रहेगा, 120 यानी कि दो घंटे का समय आपको दिया जाएगा, 120 अंकों का ही रहेगा, ठीक है। दूसरा शैक्षिक नेतृत्व एवं प्रशासनिक कुशलता का वस्तुनिष्ठ प्रकार का होगा, ये भी 180 प्रश्न होंगे दोस्तों, इसमें एक प्रश्न दो नंबर का होगा, 360 ही नंबर का आपका ये पेपर होगा और तीन घंटे का समय आपको दिया जाएगा। साठ ही में साठ ही मिनट का दोस्तों आपका जो साठ ही नंबर का है वह इंटरव्यू रहने वाला है और 540 में से आपकी ओवरऑल मेरिट बनेगी। आपका सिलेबस यहाँ पे दिया गया है कि किस किस कैटेगरी में क्या क्या दोस्तों आपका सिलेबस रहने वाला है। तो ऐसे अध्यापक दोस्तों जिन्होंने दस वर्ष की सेवा पूरी कर ली हो प्रवक्ता के रूप में, या फिर दोस्तों ऐसे प्रधानाध्यापक जिन्होंने आपका अलग अलग कॉलेजों में दोस्तों दो वर्ष की निरंतर सेवा पूरी कर ली हो राजकीय उच्चतर माध्यमिक विद्यालय में, वो इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। साथ में आपके पास में पोस्ट ग्रेजुएशन और बीएड होना चाहिए, ठीक है। तो ये तो था दोस्तों आपका पहला नोटिफिकेशन जो कि Ukpsc के द्वारा भर्ती जारी की गई है। छः सौ बयानवे पदों पर विभागीय परीक्षा का नोटिफिकेशन जारी किया गया है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों जो दूसरा नोटिफिकेशन है आपका वह है दोस्तों आपका जो स्नातक स्तरीय भर्ती परीक्षा के अंतर्गत क्षेत्रीय युवा कल्याण एवं प्रांतीय रक्षा दल अधिकारी का जो आपका Physical अभी हाल फिलहाल में दोस्तों हुए थे, तो उसके Physical में दोस्तों जिन भी अभ्यर्थियों का Physical छूट गया था उनके Physical के लिए एक्स्ट्रा डेट दी गई है, ठीक है। जो पुरुष अभ्यर्थी छूट गए थे उनका Physical दोस्तों बारह मार्च को होना है और जो महिला अभ्यर्थियाँ छूट गई थी उनका Physical जो है तेरह मार्च को होना है, ठीक है। तो जो भी अभ्यर्थी छूट गए हैं वह दोस्तों इस तिथि को अपने जो भी कारण थे आपके मेडिकल वगैरह वगैरह जो प्रमाण पत्र हैं उनको लेकर इन तिथियों को दोस्तों अपने जो आपके पुराने वाले एग्जाम सेंटर्स थे या Physical सेंटर थे वहाँ पर उपस्थित हो सकते हैं, ठीक है। और जो कुमाऊं मंडल और गढ़वाल मंडल के लिए अलग अलग आपके सेंटर थे, गढ़वाल मंडल के अभ्यर्थी महाराणा प्रताप स्पोर्ट्स कॉलेज रायपुर में उनका Physical दोस्तों होने वाला है, ठीक है। तो और कुमाऊं मंडल के जो अभ्यर्थी हैं, जो भी आपका पहले एडमिट कार्ड में सेंटर रहा है उसी सेंटर को आपका ही रहेगा, ठीक है। तो बारह और तेरह आपको याद रखना है। तो ये आपकी टोटली दोस्तों आयोग के द्वारा जारी कर दी गई लिस्ट। तो पुरुष अभ्यर्थी बारह मार्च, महिला अभ्यर्थी तेरह मार्च, ये आपकी लिस्ट है, ठीक है। तो आप इस तिथि को अपना अगर आप देना चाहें Physical तो उसके लिए दे सकते हैं। तो आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही। Thank you, thanks for watching video, see you next time, धन्यवाद।